चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं कि कैसे हम ट्रेड की सेटिंग्स को सेट कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको एनालिटिक्स पर क्लिक करना होगा। एनालिटिक्स पर क्लिक करते ही एनालिटिक्स स्क्रीन ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप जिस भी ट्रेड को प्लेस करना चाहते हैं आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको trade settings पर क्लिक करना है। trade settings पर क्लिक करते ही आपकी स्क्रीन पर सेटिंग्स डिस्प्ले हो जाएंगी। फर्स्ट है first buy in amount. First buy in amount में आप कितने अमाउंट का ट्रेड प्लेस करना चाहते हैं आपको उस अमाउंट को सेट करना है। जैसे यहाँ पर 11 USDT set है तो इसका मतलब है कि रॉबर्ट आपके लिए 11 USDT का ट्रेड प्लेस करेगा। नेक्स्ट है open position doubled. Open position double को अगर आप इनेबल कर देते हैं तो रोबोट आपकी फर्स्ट बाय इन अमाउंट को डबल कर देता है और डबल अमाउंट का ही ट्रेड प्लेस करता है। इस ऑप्शन को इनेबल करते ही अगर आपकी फर्स्ट बाय इन अमाउंट 11 USDT है तो रॉबर्ट आपकी अमाउंट को डबल कर देगा और 22 USDT का ट्रेड प्लेस करेगा। नेक्स्ट है margin call limit. Margin call limit में आप एक ट्रेड को कितनी बार खरीदना चाहते हैं आपको उस लिमिट को सेट करना होता है। जैसे यहाँ पर सेवन टाइम्स सेट किया गया है। मार्जिन कॉल लिमिट को समझने के लिए हम चलते हैं मार्जिन कॉन्फ़िगरेशन में। आप जितनी मार्जिन कॉल लिमिट वहाँ पर सेट करेंगे उतनी ही कॉल्स आपको यहाँ पर डिस्प्ले होंगी। जैसे हमने वहाँ पर सेवन सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर हमें सेवन मार्जिन कॉल्स डिस्प्ले हो रही हैं। फर्स्ट कॉल में आपका ट्रेड तीन परसेंट डाउन आने पर रॉबर्ट आपके लिए दो टाइम उस ट्रेड को परचेज करेगा। मान लीजिए आपका ट्रेड 3.5 परसेंट डाउन आ जाता है तो सेकंड कॉल में 3.5 परसेंट डाउन आने पर रॉबर्ट आपके लिए फोर टाइम्स उस ट्रेड को परचेज करेगा। नेक्स्ट है whole position take profit ratio. Whole position take profit ratio में आप कितना प्रॉफिट एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं आपको उस वैल्यू को सेट करना है। मान लीजिए आपका ट्रेड 1.3 परसेंट अबव जाता है, जो कि आपने यहाँ पर वैल्यू सेट की हुई है, तो रॉबर्ट आपका 1.3 परसेंट ट्रेड जाने पर प्रॉफिट एक्सट्रैक्ट करके बाहर आ जाएगा। बट यहाँ पर एक केस और भी है कि आपका ट्रेड हो सकता है 9 परसेंट और अबव चला जाए, तो उसके लिए आपको whole position take profit call back की वैल्यू को सेट करना है। मान लीजिए आपका ट्रेड 9 परसेंट और अबव चला गया तो रॉबर्ट अब वेट करेगा कि कहीं ट्रेड और इंक्रीज ना हो जाए, बट ट्रेड अबव जाने के बजाय डाउन आना शुरू हो जाता है तो whole position take profit call back में हमने जैसे 0.3 परसेंट वैल्यू सेट की है, तो जैसे ही हमारा ट्रेड 0.3 परसेंट डाउन आएगा तो रॉबर्ट ऑटोमेटिकली 0.3 परसेंट आने पर ट्रेड का प्रॉफिट निकाल कर बाहर आ जाएगा।
नेक्स्ट है बाय इन कॉल बैक। मान लीजिए ट्रेड डाउन जा रहा है और वो वन परसेंट डाउन आ गया है, बट रॉबर्ट उसको यहाँ पर परचेज नहीं करेगा। हो सकता है कि ये ट्रेड और डाउन जाए, बट हुआ यूं कि ट्रेड डाउन जाने के बजाय इंक्रीज होना शुरू हो गया। तो जैसे हमने बाय इन कॉल बैक में 0.5 परसेंट वैल्यू सेट की है, तो जैसे ही हमारा ट्रेड 0.5 परसेंट इंक्रीज करेगा तो रॉबर्ट उसको परचेज कर लेगा।